हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel exam for you में। दोस्तों, आपने YouTube की बहुत ही शानदार वीडियो पर क्लिक कर दिया है। जिसने भी INDIAN NAVY TRADESMEN MATE का पेपर दिया था उसके लिए वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में आप देखेंगे कि आपकी रिजल्ट की लेटेस्ट अपडेट अभी क्या आई है, फाइनल कट ऑफ आपकी क्या आ जाएगी, कैटेगरी वाइज आपके कितने मार्क्स हो कि आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में नाम आ जाए, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपको चाहिए, मेडिकल आपका कब होगा, कैसे होगा, क्या क्राइटेरिया मेजरमेंट आपका मांगा हुआ है। दोस्तों, INDIAN NAVY TRADESMEN MATE से रिलेटेड जो भी सवाल है सभी का जवाब आपको इसी वीडियो में मिल जाएगा अगर आप ये वीडियो एंड तक देख लेते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो जल्दी से EXAM 4u channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लें, ताकि आपको यहाँ पर जो भी अपडेट हो सबसे पहले सभी का नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलता रहे। तो वीडियो को सभी फ्रेंड्स के पास शेयर कर देना जिसने भी INDIAN NAVY TRADESMEN MATE का पेपर दिया है, ताकि उन्हें भी पता चल जाए क्या कट ऑफ आपकी जाने वाली है, क्या डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट आपकी है, क्या क्या आपको मेडिकल क्राइटेरिया मेजरमेंट मांगा हुआ है। तो बात कर लेते हैं दोस्तों पहले आपकी रिजल्ट की। आपका रिजल्ट अभी तक क्यों नहीं आ रहा, क्यों नहीं आ रहा है? रिजल्ट आपका इसीलिए नहीं आ रहा है क्योंकि प्रीवियस ईयर भर्ती का चला हुआ है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। जब तक वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पूरा नहीं होगा तब तक आपका रिजल्ट नहीं आएगा। वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कब तक पूरा हो जाएगा? प्रीवियस ईयर भर्ती का 20 सितंबर आपका बताया जा रहा है। 20 सितंबर में जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पूरा हो जाएगा। 23 सितंबर में आपका रिजल्ट बताया जा रहा है 2021 का। तो टेंशन बिल्कुल ना लें, वीडियो को एंड तक देखते हुए चलें, आपका रिजल्ट बहुत ही जल्दी आ जाएगा। क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, कट ऑफ क्या जाने वाली है, वो भी मैं आपको यहीं पर बताऊंगा। अगर आपके इतने मार्क्स हैं दोस्तों तो अपने डॉक्यूमेंट रेडी कर लें आज से ही। तो कट ऑफ की बात कर लेते हैं। अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं दोस्तों, जनरल कैंडिडेट के लिए 63 से लेकर 65 नंबर सफिशिएंट होंगे। अगर आप ओबीसी कैटेगरी में हैं तो 60 से लेकर 62 नंबर, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए 58 से लेकर 60 नंबर, अगर आप एससी कैंडिडेट हैं तो 55 से लेकर 57 नंबर, अगर आप एसटी कैंडिडेट हैं तो 52 से लेकर 54 नंबर, एक्स सर्विसमैन के लिए 45 से लेकर 47 नंबर, पीडब्ल्यूडी के लिए 51 से लेकर 53 नंबर, पीडब्ल्यूडी और एस सब कैटेगरी के लिए 54 से लेकर 56 नंबर, वीएच कैटेगरी के लिए 50 से लेकर 52 नंबर और एचएच कैटेगरी के लिए 48 से लेकर 50 नंबर। अगर दोस्तों आपके इतने मार्क्स हैं तो डॉक्यूमेंट अपने रेडी कर लें, क्योंकि आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में नाम आने वाला है। क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए उसकी बात कर लेते हैं। वीडियो अच्छी लग रही हो तो फटाफट से सभी लाइक करते हुए चलेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करते हुए चलेंगे, बेल आइकन को ऑन कर लेंगे, क्योंकि जो भी अपडेट होगी दोस्तों 100% सटीक जानकारी के साथ आपको सबसे पहले EXAM 4u channel पर देखने को मिलेगी।
अब बात कर लेते हैं आपकी डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट की। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में क्या क्या डॉक्यूमेंट आपके मांगे हुए हैं। टेंथ की मार्कशीट सभी को लेकर जानी है अपनी। आईटीआई का सर्टिफिकेट आपका मांगा हुआ है तो सभी को लेकर जाना है। कास्ट सर्टिफिकेट लेकर जाना है। जाति प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र भी आपका सेंटर का होगा, स्टेट का आपका नहीं चलेगा। आईडी प्रूफ लेकर जाना है आपको। आईडी प्रूफ में आधार कार्ड हो, पैन कार्ड हो, ड्राइविंग लाइसेंस हो, वोटर आईडी हो, पैन कार्ड हो, पासपोर्ट हो, कोई भी आईडी आपके पास हो वो लेकर आप चले जाए। ज़रूरी नहीं है कि सभी को पासपोर्ट ही बनवाना पड़ेगा या सभी को पैन कार्ड बनवाना पड़ेगा। अगर आपके पास केवल आधार कार्ड है तो आधार कार्ड लेकर ही चले जाएं, आधार कार्ड से ही काम चल जाएगा। डोमिसाइल आपको लेकर जाना है दोस्तों, मूल निवास प्रमाण पत्र आपका मांगा है तो सभी को डोमिसाइल भी लेकर जाना है। किसी का कोई पैसा नहीं चलेगा, डॉक्यूमेंट होंगे तो नौकरी मिल जाएगी, डॉक्यूमेंट नहीं है तो नौकरी भी नहीं मिलेगी, क्योंकि बच्चे काफ़ी लाइन में लगे हुए हैं। पैंतालीस वालों का भी नंबर आ सकता है, क्योंकि प्रीवियस ईयर भर्ती में काफ़ी बच्चे जो है सेलेक्ट हो जाएंगे, उन्होंने यहाँ पर भी पेपर दिया है, यानी यहाँ से उनकी सीट खाली हो जाएगी, आपका नंबर भी आ सकता है। कट ऑफ मैंने आपको बता दी, डॉक्यूमेंट मैंने आपको बता दिया क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको चाहिए। अब बात कर लेते हैं आपकी सिलेक्शन प्रोसेस की। INDIAN NAVY_TRADESMEN_MATE में आपका सिलेक्शन प्रोसेस किस प्रकार से है। पहले आपका फॉर्म भरवाया गया था, फॉर्म के बाद आपका कंप्यूटर बेस्ड ऑनलाइन एग्जाम हुआ। जो बच्चे ऑनलाइन एग्जाम में पास हो जाएंगे उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा दिया जाएगा, और जो बच्चे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में पास हो जाएंगे उनका कराया जाएगा मेडिकल। मेडिकल मिलिट्री हॉस्पिटल और गवर्नमेंट हॉस्पिटल दोनों का मान्य है, जिसका सेंटर जहां पर भी आएगा वो वहां पर जाकर अपना मेडिकल करा लें। मेडिकल क्राइटेरिया मेजरमेंट में आपको बता देता हूँ क्या क्या आपका मांगा हुआ है। मेडिकल में दोस्तों मिनिमम वेट आपको 45 किलोग्राम मांगा हुआ है, इससे कम आपका वेट नहीं चलेगा। आपकी कोनी 15 डिग्री से ज़्यादा बाहर नहीं निकलनी चाहिए। अगर आपकी 15 डिग्री से बाहर ज़्यादा है कोनी तो आपको बाहर कर दिया जाएगा, क्योंकि काफ़ी बच्चे जो है बाहर हुए हैं कोनी के वजह से। आपकी आई साइट सिक्स बाई सिक्स होनी चाहिए। अगर आपको चश्मा लगा है तो सिक्स बाई ट्वेल्व आपका मांगा हुआ है, यानी इसमें भी आपको रिलैक्सेशन दे रखा है। टैटू के बारे में काफ़ी बच्चे पूछ रहे थे कि टैटू का हम क्या करें। दोस्तों मर्जी है, टैटू निकलवाना चाहे निकलवा लें, नहीं निकलवाना चाहे ना निकलवाएं, क्योंकि INDIAN_NAVY_TRADESMEN_MATE के जो है नोटिफिकेशन में कोई जिक्र नहीं कर रखा है आपके टैटू का। आपको जो है कोई फ्रैक्चर वगैरह भी नहीं होने चाहिए, आपके घुटने में मिले हुए नहीं होने चाहिए। कुछ स्टूडेंट बोल रहे हैं कि क्या इसमें फिजिकल होगा, हमारे घुटने मिले हुए हैं, क्या इसमें फिजिकल होगा? फिजिकल नहीं है दोस्तों, लेकिन आपके घुटने मिले हुए नहीं होने चाहिए। इसमें क्राइटेरिया आपका मेजरमेंट मांगा हुआ है। अगर आपके घुटने मिले हुए होते हैं तो आप फिजिकली फिट नहीं हो, आप मेडिकल में बाहर कर दिए जाओगे, तो घुटने मिले हुए नहीं होने चाहिए आपको। तो ये हो गया आपकी मेडिकल से रिलेटेड बात। अब बात कर लेते हैं आपकी रिजल्ट की। बता दी मैंने, रिजल्ट जो है आपका 30 सितंबर में बताया जा रहा है। पूरा अक्टूबर आपका चलेगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल।
नवंबर में आपको जो है ज्वाइनिंग लेटर मिलने स्टार्ट हो जाएंगे। तो बहुत ही जल्दी से भर्ती कराई जाएगी, टेंशन बिल्कुल ना लें आप, बहुत ही जल्दी आपकी भर्ती कराई जाएगी। नवंबर में जो है ज्वाइनिंग लेटर मिलने स्टार्ट हो जाएंगे, तो सभी की नियुक्ति जो है नवंबर में हो जाएगी। तो सभी बातें मैंने आपको बता दी INDIAN NAVY TRADESMAN MATE से रिलेटेड। कोई क्वेश्चन क्वेरी डाउट हो तो आप पूछ लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो फटाफट से लाइक कर दें, अपने सभी फ्रेंड्स के पास शेयर कर दें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो जल्दी से EXAM 4U चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लें, ताकि जो भी अपडेट होगी सबसे पहले आपको यहीं पर देखने को मिलेगी EXAM 4U चैनल पर। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।